प्रेज द लॉर्ड और कुछ मोबाइल में दिक्कत हुई, इस कारण से मैं नेट ऑफ हो गया था और परेशानी हो रही थी, लेकिन परमेश्वर का मैं धन्यवाद देता हूँ। एक बार फिर से हम प्रभु के वचन को लेके आए हैं और जैसे कि खुदा के कलाम में लिखा है, लूका रचित सुसमाचार उसका तेरहवां अध्याय उसके तीन पद में लिखा है, मैं तुमसे कहता हूँ, प्रभु यीशु मसीह कहता है कि नहीं, परंतु यदि तुम मन ना फिराओगे तो तुम भी इसी रीति से नाश होगे। तो मेरे प्रियो, मुझे और आपको अपने मन को फिराना बहुत जरूरी है। मन के शुद्धिकरण होना बहुत जरूरी है। आज हम देखते हैं कि मनुष्य का जो मन है ना मेरे प्रियो, वही तो शुद्ध नहीं है। हम मिलते तो ऐसे हैं, हम मुलाकात तो ऐसे करते हैं कि जैसे हम उस व्यक्ति से इतना प्यार करते हैं, इतनी <clears throat> मोहब्बत करते हैं जिसकी कोई सीमा नहीं। लेकिन हम देखते हैं कि जैसे ही उसकी पीठ मुड़ती है, हम आ, क्या करते हैं, हमारा मन उसके प्रति विरोध में आ जाता है, हम बुराई कर देते हैं। प्रेज the Lord. तो प्रभु का वचन कहता है कि मुझे और आपको मन को बदलना बहुत बहुत जरूरी है। प्रेज द लॉर्ड. और हम देखते हैं कि जब प्रभु यीशु मसीह ने एक व्यक्ति को चंग पवित्र जो दुष्ट आत्मा थी उससे उन्हें चंगा किया, और क्या हुआ मेरे प्रियो कि मत्ती रचित सुसमाचार बारहवां अध्याय पैंतालीस पद में लिखा है, तब वो जाकर अपने से बुरी सात आत्माओं को अपने साथ लेते ले आती है और उसमें बैठ कर वहां वास करती है और मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है। इस युग के बुरे लोगों की दशा भी ऐसी ही होगी। प्रेज द लॉर्ड. मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, मैं बताना चाहता हूं कि प्रभु ने प्रभु जो था, प्रभु यीशु मसीह दुष्ट आत्माओं को निकालता था और प्रभु यीशु मसीह ने एक बात बताई, कहा कि जब व्यक्ति के अंदर से उसका मन शुद्ध हो जाता है, दुष्ट आत्माएं निकल जाती हैं, वो शुद्ध हो जाता है, तो क्या होता है, वो सजा सवारवा होता है, वो खूबसूरत हो जाता है, शरीर से नहीं मन से खूबसूरत हो जाता है। और ऐसे में अगर आपका मन कमजोर है या मन में अशांति है तो क्या होता है मेरे प्रियो? और वो वचन कहता है कि उस जब वो देखती है कि जिसमें से दुष्ट आत्मा गई थी, यानी बुराइयां गई थी, और वो देखती है कि बड़ा सुंदर हो गया है, ये तो बड़ा पवित्र हो गया, पाक हो गया। और वो क्या करता है, वो दुष्ट आत्मा क्या करती है, वो खुद तो समाती है, यानी बुराइयां तो खुद आती हैं, लेकिन उससे ज्यादा वो और सात बुरी आत्मा और बुरी आत्माओं को लेकर आती है और उसमें वहां रहने लगती है। और मनुष्य की पिछली दशा जो खराब थी उससे भी बुरा, बुरी दशा हो जाती है। तो मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, मुझे और आपको मन को शुद्ध करना बहुत आवश्यक है। अगर मेरा और आपका मन शुद्ध नहीं होगा तो मेरे प्रियो हमारी हालत इसी प्रकार से हो जाएगी कि जैसे दुष्ट आत्मा खाली स्थान देखती है और जब वो और बुरी आत्मा को ले आती है और उसमें क्या करती है, लिखा है कि इस युग के लोगों की ये दशा होगी, ऐसे ही हो जाएगा लोगों का, जैसे पिछली हालात थी उससे भी बुरे हालात हो जाएँगे। प्रेज the Lord sister, प्रभु आशीष दे आपको। और मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, मैं बताना चाहता हूँ कि खुदावंद मुझे और आपको बहुत सी चीजों को बताता है, लेकिन मैं और आप कितना उसके ऊपर चलते हैं। और वचन बताता है कि आने वाले समय में इतना कलेश होगा, इतनी परेशानी होगी, इतनी तकलीफ होगी, जैसे कि जगत के आरंभ से भी नहीं हुआ था। जब जगत आरंभ हुआ था तो उसमें भी ऐसा हुआ, आदम और हव्वा को शैतान ने वो फल खिला दिया, परमेश्वर के तुल्य आने के लिए वो आ गए। हालेलुया। तो मेरे प्रियो, ऐसे कल और ऐसा कलेश कभी ना हुआ होगा, ऐसा हो जाएगा। तो मेरे प्रियो, मेरे अजीजों, खुदावंद मुझे और आपको बताता है, प्रेरित करता है कि मैं और आप कैसा जीवन जिए। प्रेज the Lord. और इसलिए मन फिराओ और लौट आओ, खुदावंद हर बात कहता है। उस समय जब यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने जब वो जब जब वो जब लोगों को आ, क्या प्रचार करते थे? मन फिराओ। काहे का मन फिराओ। प्रभु यीशु मसीह ने भी आकर कहा मन फिराओ। तो मेरे प्रियो, आज मेरा और आपका मन शुद्ध है कि नहीं, ये बड़ी भयंकर बात है। इस बात को मुझे और आपको देखना है। लिखा है प्रेरितों के काम उसका तीन अध्याय उन्नीस पद में लिखा है, इसलिए मन फिराओ और लौट आओ कि तुम्हारे पाप मिटाए जाएँ। मैं जब मैं और आप प्रभु यीशु मसीह के पास लौट आएँगे, मेरा और आपका मन शुद्ध रहेगा। तो खुदा कहता है कि जिससे प्रभु के सम्मुख विश्रांति के दिन आएँगे। क्या प्रभु के सामने जब आएँगे तो हमारा जीवन जो त्रस्त है, इधर उधर पड़ा हुआ है, वो जीवन बदल जाएगा। प्रेज the Lord. जब हम प्रभु के सम्मुख रहेंगे, प्रभु के साथ साथ रहेंगे मेरे प्रियो, तो कैसा जीवन होगा? खुशनुमा जीवन होगा, आनंदित जीवन होगा। हम देखते हैं कि वो व्यक्ति वो व्यक्ति आ, वो व्यक्ति जो कि प्रभु के साथ नहीं चलते, हम देख सकते हैं कि उनका जीवन कैसा होता है, कैसा अशांति होती है, परिवारों में अशांति होती है, जीवन में अशांति होती है। और हम कुछ भी कर लें, कितने करोड़ों रुपए हमारे पास हों, जब घर आता है मनुष्य तो क्या होता है वो? त्रास्त हो जाता है, परेशान हो जाता है, सुख नहीं मिलता, रात को नींद नहीं आती, बेचैन रहते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर प्रभु का आत्मा हमारे साथ नहीं है। अशांत जीवन हमारा होता है, हम परेशान, बहुत पैसा हो, आप देखते हैं ना बड़े बड़े लोगों के पास बहुत पैसा होता है, फिर भी वो कहते हैं मुझे रात को सोने के लिए एक नींद की गोली चाहिए। और जिनके पास प्रभु है, जो प्रभु पर विश्वास करते हैं, दुआ बंदगी में रहते हैं खुदावंत के लोगों, उनके जीवन में ना गोली खाने की जरूरत है। प्रभु का वचन क्या कहता है? जो लोग प्रभु विश्वास करते हैं, प्रभु यूँ ही आनंद से उनको नींद देता है। हालेलुया, प्रेज the Lord. मैं जान, मैं सोचता हूँ इस बात को, मैं आपके सामने इस बात को रखता हूँ कि प्रभु के जो लोग हैं और जो प्रभु के साथ अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, वो आनंद के साथ रहते हैं। भले ही उनके पास खाने का ना हो, भले उनके पास रहने का बहुत बढ़िया स्थान ना हो, भले उनके पास बहुत, बहुत अच्छी चीजें ना हो, लेकिन खुदा का जो आनंद उनके जीवन में होता है वो अद्भुत होता है। प्रेज the Lord, hallelujah. और लिखता है, पतरस भी कहते हैं, पतरस ने भी कहा कि मन फिराओ, तुम में से हर एक अपने पापों की क्षमा प्रभु यीशु मसीह के नाम से बप, नाम से लो, बपतिस्मा लो, तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। क्या मैं और आप मन फिराते हैं? हमारे बच्चों का मन माता पिता के प्रति शुद्ध नहीं है, पति और पत्नी का मन शुद्ध नहीं है, परिवार में जो लोग रहते हैं उनसे हमारे मन शुद्ध नहीं है, जो हमारे पड़ोसी हैं उनसे हमारा मन शुद्ध नहीं है। तो मेरे प्रियो, कहाँ से मेरे और आपके जीवन में शांति आएगी? वो कहता है हर व्यक्ति, पतरस ने भी कहा गया है, हर एक अपने मन को फिराओ और तुम में से हर एक अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से क्या लो? बपतिस्मा लो। किसके नाम से लो? सामर्थ्य किसमें है? प्रभु यीशु मसीह के नाम में है। चंगाई किसके नाम में है? प्रभु यीशु मसीह के। क्या आपने शरीर पर हाथ रखकर आपने कहा कि हाँ प्रभु यीशु मसीह, मैं तेरे नाम से प्रार्थना करता हूं, करती हूं कि मेरे शरीर में जो दुख है, तकलीफ है, परेशानी है, वो इसी घड़ी जाती रही यीशु मसीह के नाम से। देखिए चली जाएगी। क्योंकि मन अगर आपका शुद्ध है, मेरे प्रियो, अगर आपका मन शुद्ध नहीं तो कितना भी कुछ कर लीजिए, जीवन में कुछ नहीं होगा मेरे प्रियो।
और जब हम प्रभु यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लेंगे तो क्या कहता है वचन? कि तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। प्रेज the Lord मन शुद्ध होते ही पवित्र आत्मा वो रहती तो हमारे शरीर में, लेकिन वो काम करने लगती है। क्या करने लगती है? काम करने लगती है। क्योंकि जब हमारा मन शुद्ध नहीं होता, हमारे कार्य अच्छे नहीं होते तो क्या होने लगता है? हमारा जो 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 पवित्र आत्मा हमारे अंदर वास करता है, और गारंटी इस बात की है कैसे वास करता है? पहला कुरिन्थियों उसका तीसरा अध्याय सोलह सत्रह पद कहता है कि ये शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है। मेरे प्रियो, प्रत्येक के जीवन में, प्रत्येक के शरीर में प्रभु का आत्मा वास करता है। लेकिन कार्य करने के लिए हम उसके साथ जब गलत काम करते हैं, विरोध करते हैं, व्यभिचार करते हैं, बुराइयाँ करते हैं, तमाम तरीके के प्रभु के प्रति विरोध का कार्य करते हैं, तब वो आत्मा काम नहीं करता। क्योंकि हम उसको लिखा, प्रभु का वचन कहता है कि तुम पवित्र आत्मा को शोकित मत करो। प्रेज the Lord क्या कहता है? पवित्र आत्मा को शोकित मत करो। हम अपने कार्यों के द्वारा। प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर पिता ने कहा, वचन में लिखा है, प्रभु यीशु मसीह भी कहते हैं कि जगत के अंत तक मैं तुम्हारे साथ हूँ। पहले पिता के रूप में वो हमारे साथ रहा। किसके साथ रहा? पिता के रूप में हमारे साथ रहा। यहोवा के रूप में हमारे साथ रहा। उसके बाद किसमें आया वो? पुत्र के रूप में, प्रभु यीशु मसीह के रूप में हमारे साथ रहा। और उसने कहा कि जगत के अंत तक मैं तुम्हारे साथ हूँ। और कैसे कहा? उसने कहा, जब मैं जाऊँगा तो पवित्र आत्मा आएगा। प्रेज the Lord कहीं मुझे और आपको अकेला नहीं छोड़ा। अब वो पवित्र आत्मा के रूप में मेरे और आपके साथ रहता है। लेकिन मैं और आप अपने गलत कामों के साथ, बुराइयों के साथ, व्यभिचार के साथ उन सब का विरोध कर देता हूँ। हालेलुया। हम देखते ना, वचन बताता है मत्ती रचित सुसमाचार उसका तेईस अध्याय पैंतीस पद कहता है, जिससे धर्मी हाबिल से लेकर, हाबिल का ईमानदार, सच्चा, परमेश्वर शुद्ध मन का, परमेश्वर का भक्त, परमेश्वर को वो आदर दिया उसने उसने कहा सर्वोत्तम चीज चढ़ाऊँगा मैं। उसने जो बलिदान किया सर्वोत्तम के मेमना जो शुद्धता पापों से निष्कलंक था, उस मेमने को उसने बलिदान किया। और उसके भाई हाबिल ने उसके भाई कैन ने क्या करा? अशुद्ध चीजें दी। और क्या करा? उसका मन शुद्ध नहीं था परमेश्वर के प्रति, है ना? परमेश्वर के प्रति उसका मन शुद्ध नहीं था। और उसने क्या करा? और वो जल गया, चिढ़ गया। आज मनुष्य अपने भाई बहन परिवार के लोगों से चिढ़ता है, नफरत करता है। क्यों? क्योंकि वो बढ़ रहा है, चाहे वो सांसारिक रूप से बढ़ रहा है, चाहे वो आत्मिक रूप से बढ़ रहा है। हाँ मेरे प्रियो, लिखा है कि धर्मी हाबिल से लेकर बरेख्याह के पुत्र जकरिया तक, जिसे तुमने मंदिर और वेदी के बीच में क्या कर डाला? मार डाला। हाँ मेरे प्रियो, मंदिर के बीच में मार डाला। जितने धर्मियों का लहू पृथ्वी पर बहाया गया, वो सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा। जितने भी लोग प्रभु के लोगों को सताते हैं, जितने भी लोग प्रभु के सेवकाई में बाधा डालते हैं, जितने भी लोग प्रभु के लोगों का विरोध करते हैं, जितने भी लोग प्रभु के सुसमाचार प्रचारकों के साथ बुरा व्यवहार करते हैं, मेरे प्रियो, खुदा का वचन कह रहा है कि वो तब तुम्हारे सिर पर है। हालेलुया। मत्ती रचित सुसमाचार 25 अध्याय 35 पद में बड़े इजी हम देख सकते हैं। वो कहता है, वचन कह रहा है कि अगर तुम प्रभु का कलाम कह रहा है, अगर तुम ने मन नहीं फिराया ना, तो तुम भी उन्हीं लोगों की रीति से क्या करोगे, नाश हो जाएगा तुम्हारा। रेवलेशन की पुस्तक प्रकाशित वाक्य, हमारे खुदा ने जो भी कार्य किया मेरे प्रियो, उन कार्यों को करने से पहले मनुष्य को जरूर बताया। और रेवलेशन की पुस्तक प्रकाशित वाक्य दो अध्याय और इक्कीस पद कहता है, मैंने उसको मन फिराने के लिए अवसर दिया। किसको? उस समय के लोगों को। आज भी वो मेरे और आपको क्या दे रहा है? मन फिराने का अवसर देता है। लेकिन मैं और आप तो संसार के पैसे में, चीजों में, काय और अंधे अंधे रूपी अंधे होकर के संसार की बातों में चल रहे हैं। व्यभिचार, घूस, तमाम बुरी बातों के अंदर लगे हुए हैं। मेरे प्रियो, वो अपने मन को व्यभिचार से मन फिराना नहीं चाहते। मुझे और आपको व्यभिचार से क्या करना है? मन फिराना है। खुदा इन बातों से नफरत करता है। प्रेज the Lord. और सबसे बड़ी बात खुदा के कलाम में लिखी है, और कुल्हाड़ा अब पेड़ की जड़ पर है। मेरे प्रियो, जड़ का मतलब यह है कि मौके पे मौका रखा हुआ है अभी भी, और अगर मनुष्य की मृत्यु हो जाती है या प्रभु यीशु मसीह का आगमन हो जाता है, फिर मेरे और आपके पास कोई मौका नहीं कि हम रिपेंट कर सकें, पश्चाताप कर सकें। कुल्हाड़ा जड़ पर रखा हुआ है, इसलिए जो पेड़ अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में झोंका जाता है। मेरे प्रियो, मुझे अगर अवसर मिला है तो मुझे अपने मन को बदलना है। अगर नहीं बदलेंगे तो क्या होगा मेरे प्रियो? मौका नहीं। भजन संहिता तीस नौ क्या कहता है? क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकती है? नहीं कर सकती। अगर मृत्यु हो गई हमारी तो हम कुछ नहीं कर पाएँगे, कुछ नहीं रिपेंट कर पाएँगे। और अगर प्रभु यीशु मसीह आ गया तो मेरे प्रियो तब भी मेरे और आपके पास मौका नहीं होगा कि हम कुछ कर पाए। तो मेरे प्रियो, जब अवसर मिल रहा है, कुल्हाड़ा पेड़ की जड़ पर रखा हुआ है, हालेलुया, अवसर है। लिखा है वचन के अंदर, दो स्त्रियाँ चक्की पीसती होंगी, उनमें से जो सही होगी उसका क्या हो जाएगा? रैप्चर हो जाएगा, उसे प्रभु अपने साथ उठा लेगा। दो लोग खेत में काम करते होंगे, एक जो अच्छे विचार का होगा, शुद्ध मन का होगा, प्रभु के प्रति जिम्मेवार होगा, उठा लिया जाएगा। और जो ऐसा होगा वो दुष्ट सजा के लिए तैयार होगा। प्रभु यीशु मसीह को जब पकड़ लिया गया था तो क्या कहता है? प्रभु यीशु मसीह ने उनकी ओर फिर कर कहा, लोगों की तरफ देख कर कहा, हे यरूशलेम की पुत्रियों, मेरे लिए आँसू बहाने की आवश्यकता नहीं है, मेरे लिए आँसू बहाने की आवश्यकता नहीं है। अपने पुत्र और पुत्रियों के लिए क्या करो? अपने बालकों के लिए आँसू बहाओ, उनके लिए रो, क्योंकि वो अगर नहीं सीखे होंगे, नहीं शुद्ध मन होगा तो क्या होगा? उनके लिए कोई रास्ता नहीं। दो जग की आंख में जाएँगे, वो दो जग में जाएँगे, बच नहीं सकेंगे मेरे प्रियो। हालेलुया। और अंतिम पद में जाएँगे, लूका रचित सुसमाचार उसका 24 अध्याय 47 पद कहता है, और यरूशलेम से लेकर सब जातियों में मन फिराव का और पापों की क्षमा का प्रचार उसी के नाम से किया जाएगा। किसके नाम से? प्रभु यीशु मसीह के नाम से किया जाएगा मेरे प्रियो। और यरूशलेम से लेकर के शुरुआत कहां से होगी? यरूशलेम से हो रही है और होती रहेगी। जो खुदा के वचन में लिखा उसे कोई नहीं मिटा सकता मेरे प्रियो। लिखा है यरूशलेम से लेकर सब जातियों में, किसमें? सब जातियों में, मसीहों में नहीं, ईसाइयों में नहीं, सब जातियों में। तो मेरे प्रियो पॉइंट है, पढ़ने की बात है, देखने का वचन को देखना है कि सब जातियों में आज कितना बहुत से लोग अन्य विश्वास के लोग यीशु मसीह को ग्रहण कर रहे हैं। नाम उनका वही है, सब कुछ उनका वही है, लेकिन वो यीशु मसीह की बातों पर चल रहे हैं। हालेलुया।
और लिखा है कि उन, उसके ही नाम का, यानी यीशु मसीह के नाम का क्या होगा प्रचार। आज हम देख रहे हैं ना कितना प्रचार हो रहा है। हालेलुया। अद्भुत बातें जो खुदा के वचन में लिखी है उसे मैं और आप तो मिटाने किसी आदमी की औकात नहीं कि उसे मिटा सके या उसे बदल सके, क्योंकि कायनात हमारे खुदा की है। बनाने वाला कौन है? खुदा हमारा। तो उस कायनात जो उसने जो वचन में लिखा है, ये बाइबल किसी मनुष्य के द्वारा लिखी नहीं गई है। वचन बताता है पूरी रीति से कि यह पवित्र आत्मा के द्वारा लेखकों से लिखवाई गई है। हालेलुया। और उसी के पाप, अपने पापों को आ, का मन, अपना सब जातियों में मन फिराव को और पापों की क्षमा का प्रचार करना है, और उसी के नाम से किया जाएगा। किसके नाम से? यीशु मसीह के नाम से। तो मैं और आप तो बड़े भाग्यशाली लोग हैं जो पैदाइशी जानते हैं कि हमारा खुदा यीशु मसीह है। प्रेज़ the Lord. और हमसे भाग्यवान वो व्यक्ति हैं जो जानते नहीं और फिर उसको अपना ले रहे हैं और उसके नाम को जान रहे हैं और मसीहों से ज्यादा बढ़िया गवाही दे रहे हैं। प्रेज़ the Lord. Hallelujah. अद्भुत है मेरा प्रभु, अद्भुत है हमारा खुदा मेरे प्रियो। हर एक जुबान अंगीकार करेगी, वचन कह रहा हर एक जुबान अंगीकार करेगी, हर एक घुटना झुकेगा, हर एक जुबान अंगीकार करेगी, पूरी हर एक यानी संसार झुकेगा और सब यही कहेंगे यीशु ही प्रभु है। प्रेज the Lord. प्रभु आप सबको बहुत आशीष और बरकत दे मेरे प्यारे भाई बहनों। और मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं कि मैं परिवार सहित, मैं अपने परिवार सहित अपने घर वापस लौट आए हैं हम। इसके लिए मैं भी मैं धन्यवाद देता हूं कि हम इतने दिन बाहर रहे और प्रभु ने हमें सुरक्षित रखा, हर प्रकार की हमारी यात्राओं को मुबारक किया। और ये आप सब की दुआओं का असर है कि प्रभु ने हमें सुरक्षित और अच्छा रखा। इसके लिए हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं। आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, आपको धन्यवाद देते हैं प्रभु, तेरी मोहब्बत, तेरे प्यार, तेरी दया, तेरी करुणा के लिए कि आपने हम सबको सुरक्षित और अच्छा रखा। तेरे वचन की हर हालात में हम प्रभु प्रचार करते रहे, इसके लिए तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु। और आपकी इस दया के लिए, करुणा के लिए धन्यवाद देता हूं कि मैं अपने प्यारे भाई बहनों के साथ मिल करके कि तेरे वचन की रोटी को हम सब तोड़ते रहे। इसके लिए हम तेरा धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के नाम से इस प्रार्थना को मांग लेते हैं। आमीन आमीन और आमीन। कल रविवार है और मेरे प्रियो, शाम को पाँच बजे, सॉरी सुबह ग्यारह बजे जो बेटी है सिस्टर अलीसा अब्राहम, जो कि बैतूल की बेटी है, और सुबह ग्यारह बजे प्रचार करेगी और शाम को पाँच बजे श्रृंखला प्रकाश हैरी कानपुर से और छह बजे बैतूल से सिस्टर अरुणा पीटर और छः छः से सात और सात से आठ प्रचार करेगी बेबी सारा जॉन और जो आगरा से हमारी बेटी है, और आठ से नौ M S reverend doctor M S Rao, Madhukar Rao ji प्रचार करने के लिए आठ से नौ आएँगे और दस से साढ़े दस बजे मैं अपने प्यारे भाई बहनों के साथ, अपने परिवार के साथ मिलकर के इस छोटे Agra Masih Mandli परिवार को के साथ वचन की रोटी को तोड़ सकेंगे।
ग्यारह बजे। सिस्टर अलीसा अलीसा।
और आपसे निवेदन है हाथ जोड़ के कि आप जरूर खुदा की हैकल में जाएँ, क्योंकि जो स्थान, जो रविवार प्रभुवार है, उस प्रभुवार में जरूर खुदा के हैकल में मंडली के साथ प्रार्थना करें, ताकि सब और आप सब मिलके आनंदित हो। प्रेज the Lord, hallelujah, जय मसीह की। प्रभु आप सबको बहुत आशीष और बरकत दे।